कुरोना रोधी वैक्सीन कुविट शील्ड की दूसरी डोस 84 दिन बाद लगवाने का नियम है लेकिन विदेश जाने वालों को स्वास्त विभाग ने रहात दे दी है वे 28 दिन बाद ही दूसरी डोस लगवा सकते हैं अलाकि यात्रा की पूरी जानकारी स्वास्त विभाग को देनी होगी। विभाग उसे पोर्टर पर अप्लोड करेगा, उसके बाद ही दूसरी डोस लगाई जाएगी। इस संबन में सियमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि कोविट टीका करण की शुरुआत हुई तो कोविट शील्ड की दूसरी डोस 28 दिन ही दी जाती थी। इसके बाद 46 दिन और फिर 84 दिन का मानक टै कर दिया गया। कोविक्सीन का मानक पहले की भाती आज भी 28 दिन ही है। इसलिए उन्हें राहत देते हुए 28 दिन का मानक टै कर दिया गया है। कई लोगों ने कोविट शील्ड की पहली डोस लेने के बाद वीजा भी ले लिया लेकिन इसी बीच या शर्त अनिवार कर दी गई कि दूसरी डोस के बाद ही उन्हें विदोशों में प्रवेश मिलेगा। इसे लेकर लोगों ने स्वास्त विभाग में टीका करण के लिए आवेदन किया था जिसके बाद ऐसे लोगों के लिए 28 दिन टीका करण के लिए छूट दिया गया है। इस दौरान विदेश जाने वालों को अपना पासपोर्ट यात्रा से संबंधित सभी जानकारी विभाग को मुहया कराना होगा। उसके बाद उनका टीका करण करा दिया जाएगा। जिससे उनको आने जाने में कोई दिक्कत ना हूँ। संबंध में गोरगपुर नियू से बात करते हुए सेमो डॉक्टर सुधाकर पांडे ने कहा। दिन बाद कोविशेल्ड का भी डॉस जो है जिन विदेश जाने वारे लोग है वो ले सकते हैं। तो उसके लिए वो अपना पासपोर्ट और वैलीड प्रमनपद दिखाएंगी कहां जा रहे हैं और क्यों जा रहे हैं। कब जाना है उनको तो उसके अनुशार जो हम अपने जिले अस्पिताल में एक बूद बना रहे हैं। जो इसी के लिए रहे गा, स्कंड डोस के लिए रहेगा, कि अगर इस तता से लूग आते हैं। तो हमारे डियाएो साद वहां उस बूद पर किसी को 23 करदेंगे। और वो उसी जो कार्ड हम देते हैं उसी कार्ड पर सेकेंड डोस का 28 दिन के बाद हम उसको 28 कर देंगे और वेक्सिनेशन करा देंगे जिसे कि उनको आने जाने में कोई दिकत ना हो